हेलो, नमस्कार, Krishna classes में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम B.A-6th Semester के पेपर फर्स्ट की Unit-IV में जो Fiction है Nectar in a Sieve, उसके M.C.Q questions को डिस्कस करेंगे, M.C.Q questions को पढ़ेंगे। इस वीडियो में मैंने सभी इंपॉर्टेंट M.C.Q questions को दिया है। तो Nectar in a Sieve Kamala Markandaya ने लिखा है। चलेंगे, चलते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पर। Kamala Markandaya was born in, Kamala Markandaya का जन्म कब हुआ था? तो कमला मार्कंडेय का जन्म 23 जून 1924 को हुआ था, 23 जून 1924 को हुआ था। सेकंड क्वेश्चन है, what is the original name of Kamala Markandaya? Kamala Markandaya का जो ओरिजिनल नेम था, वास्तविक नेम है, वो क्या है? कमला पूर्णिया। तो करेक्ट ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 3, what was Kamala Markandaya initial name profession? Kamala Markandaya का जो इनिशियल प्रोफेशन था वो क्या था? मतलब इनिशियल का मतलब होता है एक तरह से प्राथमिक या प्रारंभिक जो प्रोफेशन था उनका क्या था। उनका जो प्रारंभिक इनिशियल जो प्रोफेशन था वो जर्नलिज्म था, ठीक है, पत्रकारिता। In which year did Kamala Markandaya died? कौन सी ईयर में कमला मार्कंडेय की डेथ हुई थी? तो करेक्ट ऑप्शन होगा two thousand twenty, two thousand four में। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 5, what is the name of her husband? उनके हस्बैंड का नाम क्या था? जॉन टेलर उनके हस्बैंड का नाम था, तो करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which year Nectar in a Sieve was published? कौन सी ईयर में Nectar in a Sieve published हुआ था? तो 1954 में ये पब्लिश हुआ था, तो करेक्ट ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 7, where does Nectar in a Sieve, कहाँ पर Nectar in a Sieve take place, घटित हुआ? तो Nectar in a Sieve in India early 1950 में, तो करेक्ट ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 8, who is the protagonist of Nectar in a Sieve? Nectar in a Sieve में प्रोटोगोनिस्ट कौन है? तो प्रोटोगोनिस्ट जो है वो रुक्मिणी है। कौन है? रुक्मिणी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 9, who narrates the story? Story को कौन नरेट्स करता है, कौन वर्णन करता है? तो स्टोरी को नरेट्स रुक्मिणी ही करती है। तो it was told by Rukmini, ये रुक्मिणी के द्वारा टोल्ड की गई थी, रुक्मिणी के द्वारा नरेट की गई थी। Who shares, वह शेयर करती है, विद अस हमारे साथ, हर मेमोरीज अपनी मेमोरीज को। तो करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number ten, who is the main character in the story. Story में मेन कैरेक्टर है वो कौन है? वो रुक्मिणी है। रुक्मिणी इस Fiction की वो है प्रोटोगोनिस्ट है, female protagonist. Okay, next question में चलेंगे, क्वेश्चन नंबर इलेवन है, एज द स्टोरी ओपन्स, जैसे ही स्टोरी ओपन होती है, स्टार्ट होती है, what is Rukmini dreaming of. Rukmini क्या सपना देख रही है? रुक्मिणी सपना देख रही है कि Nathan being with her, Nathan उसके साथ है। तो करेक्ट ऑप्शन नाथन उसका पति है, नाथन नाम के व्यक्ति से उसकी शादी होती है। ओके, तो किसान है, एक गरीब किसान है, तो करेक्ट ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the name of Rukmini's daughter. Rukmini की डॉटर का क्या नाम है? रुक्मिणी की डॉटर का नाम इरावती है। तो शॉर्ट में तो वहाँ इरा कहते हैं इसको, प्यार में इरा कहते थे, तो लेकिन इसका नाम है पूरा वो इरावती। ठीक है, तो पांच इसके बेटे थे, फिर बाद में एक बेटा और होता है कुटी नाम का, वो एक्सपायर हो जाता है, मर जाता है, और सबसे पहली बेटी इरावती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirteen, which historical incident, कौन सी हिस्टोरिकल इंसिडेंट शेप्स आकृति लेती है the setting of some inner fury. कुछ इनर फ्यूरी, फ्यूरी का मतलब होता है अत्यधिक क्रोध। कौन सी historical incident some inner fury, कुछ इनर आंतरिक जो अत्यधिक क्रोध होता है उसकी सेटिंग ले लेती है। तो वो करेक्ट ऑप्शन है B, quit India movement. Quit India movement का मतलब होता है भारत छोड़ो आंदोलन की सेटिंग ले लेती है। ओके, करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the name of Pramala husband. Pramala husband कौन है? प्रमाला का हस्बैंड कौन है? तो ये इधर है प्रमाला का हस्बैंड किट है। तो ये प्रमाला कौन है? इरावती की जो बेटी है प्रमाला, उसका पति है किट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many older sister does Rukmini have. कितनी बड़ी बहनें थी रुक्मिणी की? रुक्मिणी की तीन बड़ी बहनें थी, ये सबसे छोटी थी रुक्मिणी, तो रुक्मिणी सबसे छोटी थी, तो करेक्ट ऑप्शन डी हो जाएगा।
मतलब जो इस रुक्मिणी के जो पिता थे, गांव के मुखिया थे, उनकी चार बेटियां थीं, सबसे छोटी रुक्मिणी थी। और रुक्मिणी का विवाह उन पर पर्याप्त धन न होने के कारण दहेज न देने की स्थिति में थे वो, उन पर इतना धन नहीं था, इसलिए गरीब किसान था नाथन नाम का व्यक्ति, उससे उसकी शादी कर देते हैं। तो करेक्ट ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, how old is Rukmini? कितनी उम्र की थी Rukmini when she marriage Nathan, जब उसकी शादी नाथन से होती है। वो ट्वेल्व ईयर्स की थी, बारह साल की थी तब उसकी शादी नाथन से होती है। Who is the missionary in the novel Some Inner Fury? Missionary का मतलब होता है एक तरह से ईसाई धर्म का, जैसे कह देंगे प्रचारक, प्रचारक, ईसाई धर्म का प्रचारक, विदेशों में रहकर ईसाई धर्म का जो प्रचार प्रसार करता है, तो या कह लीजिए ईसाई धर्म का प्रचारक। ओके, तो, तो who is the missionary in novel? Novel में कौन मिशनरी है? Some inner fury, some inner fury के लिए हिक्की। तो करेक्ट ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eighteen, who are the two sister in the novel, in the novel Two Virgins? ठीक है, ये नोबल है ये, ठीक है, जो नोबल है some inner fury, some inner fury novel की मिशनरी, ठीक है, क्या है? तो मिशनरी जो है मतलब सम इनर फ्यूरी नाम का नोबल है, उसमें जो मिशनरी है, ईसाई धर्म का प्रचारक है, वो कौन है? हिकी। ठीक है, अब बात समझ में आ गई होगी। Who are the two sister in novel Two Virgins? Two Virgins नाम का इनका एक नोबल है, इसमें टू सिस्टर कौन है? ललिता एंड सरोजा। ठीक है, तो करेक्ट ऑप्शन सी होगा। Where did Kamala settle? Kamala कहाँ सेटल होती है? इंग्लैंड में। करेक्ट ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty, which disease does Sarojini has? कौन सी बीमारी सरोजनी को हो जाती है? ट्यूमर इन यूटेरस, यूटेरस में ट्यूमर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what was the name of Rukmini first born child? Rukmini का फर्स्ट बॉर्न चाइल्ड का नाम क्या था? मैंने अभी बताया था थोड़ी देर पहले, सबसे पहले उसकी बेटी हुई थी जिसका नाम रुक्मिणी ने इरावती रखा था, सो प्यार में उसको इरा कहती थी। ठीक है, तो पहली बेटी थी, उसके बाद पांच बेटे थे, एक बेटा फिर और हुआ।
नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 22, to whom did Rukmini first sell her vegetable and fruit. Rukmini का जो पति था नाथन बहुत गरीब था, किसान था। टूटी जब उसकी शादी होती है तो वो देखती है एक टूटा फूटा झोपड़ी जैसे कच्चा मकान होता है, वो गरीब किसान होता है नाथन। तो रुक्मिणी अपने घर का भरण पोषण करने के लिए, अपनी जीविका अर्न करने के लिए वेजिटेबल और फ्रूट्स घर पर ही उगा लेती है, पास में ही जैसे पड़े होते हैं खेत पेत प्लाट व्लाट उसमें उगा लेती है और उनको सेल करके अपना क्या बोलते हैं गुजर बसर करती है, अपने परिवार का भरण पोषण करती है। तो करेक्ट, करेक्ट ऑप्शन होगा बी, ओल्ड ग्रैनी नाम का व्यक्ति था, उसको सबसे पहले उसने अपने वेजिटेबल्स और फ्रूट्स बेचे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है let us talk about Rukmini. क्या हमें रुक्मिणी के बारे में बात करनी चाहिए? What was she like, वह क्या पसंद करती है? तो वह पसंद करती है मतलब वो क्या है ये कहने में, ठीक है। तो वो एक पढ़ी लिखी, रुक्मिणी थोड़ी पढ़ी लिखी होती है, पढ़ना लिखना जानती है, जबकि नाथन पढ़ा लिखा नहीं होता है, वो गरीब किसान होता है बेचारा अनपढ़। तो she was a literate wife of Nathan, वह नाथन की पढ़ी लिखी पत्नी थी। Who never lost faith in, who never lost faith in life, वह कभी जीवन में विश्वास को कभी लॉस्ट नहीं करती थी, विश्वास नहीं खोती थी, ठीक है। पढ़ी लिखी थी, पॉजिटिव सोचती थी, नेगेटिव नहीं सोचती थी और कम पर विश्वास करती थी। ओके, तो करेक्ट ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे, क्वेश्चन नंबर 24 है, what did Rukmini think. Rukmini ने सोचा, क्या सोचा अबाउट the tannery, tannery के बारे में, that was constructed जो बनी थी इन the village, गांव में। तो कुछ दिनों के बाद झुग्गी झोपड़ियों को हटा करके वहाँ पर एक टैनरी, एक, अ, कंपनी का, एक फैक्ट्री का निर्माण होता है जिसका नाम टैनरी होता है। तो जब वो लगती है तो रुक्मिणी उसके बारे में क्या सोचती है, तो वो बहुत खुश होती है। वो कहती है कि चलो कम से कम ये कंपनी खुली, ये फैक्ट्री खुली, इसमें हमारे बच्चे काम करेंगे और कुछ धन कमाएंगे और इससे हमारी फैमिली का भरण पोषण होगा। तो उसे बहुत खुशी होती है। तो करेक्ट ऑप्शन मेरे हिसाब से तो सी है। सी वाज ग्लैड, वह बहुत खुशी थी, because खुश थी, because it was, it would mean, इसका मतलब था मोर मनी, अधिक मनी मिलेगा फॉर हर फैमिली, उसके परिवार को। Who is पुली, पुली कौन है? Puli he is a handicapped, he is the handicapped boy Rukmini brought back from the city. Rukmini और, और उनका हस्बैंड नाथन शहर जाते हैं काम की तलाश पर, अपने बेटे के पास जाते हैं। तो वहाँ पर उनको एक लड़का वहीं पर रहता है, हैंडीकैप्ड लड़का है पुली नाम का। वो जब वापस आते हैं तो उस लड़के को वापस अपने साथ लेकर के आते हैं। तो पुली नाम का व्यक्ति है, वो हैंडीकैप्ड बॉय है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे।
The name of all the names of all Rukmini and Nathan's seven children. Rukmini और नाथन के, अरे ये क्वेश्चन नंबर गलत चेंज हो गया, ट्वेंटी सेवन। हाँ चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, वो क्वेश्चन नंबर गलत आ गया स्क्रीन पर। तो डेस्क्राइब नाथन, नाथन को डेस्क्राइब करिए। What is he like, उसे क्या पसंद है, वो कौन है, कैसा है। He is a simple farmer, वह एक साधारण किसान है। Who loves, वह प्यार करता है, एंड केयर्स, केयर करता है, फॉर his family, अपने परिवार की, इन बेस्ट वे, बहुत अच्छे तरीके से, he can, जितना वो कर सकता है। वो एक सादा किसान बेशक है, लेकिन अपने परिवार को इतना प्यार करता है, अपने बीवी बच्चों को, कि उतनी केयर करता है जितना संभव हो, मतलब जितना वो कर पाता है उतनी केयर और प्यार अपने परिवार को करता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty seven, why do Rukmini's parents arrange her marriage to Nathan. Why means क्यों, do Rukmini's के पेरेंट्स, रुक्मिणी के जो माता पिता हैं, नाथन के ही साथ साथ रुक्मिणी की शादी को अरेंज क्यों करते हैं? तो नाथन के साथ उन इसलिए वो शादी को अरेंज करते हैं क्योंकि नाथन गरीब था, उसे डौरी की कोई आवश्यकता नहीं थी। भाई गरीब होता है वो व्यक्ति, डौरी क्या, दहेज क्या मांगेगा, वो तो कहता है बस मुझे लड़की मिल जाए, पत्नी मिल जाए, उतना ही काफ़ी है। तो उसे कोई डौरी की आवश्यकता नहीं थी, गरीब था इसलिए, तो इसलिए उसे तो नाथन रिक्वायर्स नो डाउरी, ठीक है, उसे कोई डाउरी की आवश्यकता नहीं थी, दहेज की आवश्यकता नहीं, वो रिक्वायर्स नहीं करता है, मांग नहीं करता है, ठीक है, किसकी, डौरी, दहेज की मांग नहीं करता, इसलिए उन्होंने नाथन के साथ अपनी बेटी की शादी की। नेक्स्ट क्वेश्चन है twenty eight, what did Iravati do, Iravati ने क्या किया, in order to keep family, अपनी फैमिली को रखने के लिए, फ्रॉम स्टार्विंग, भूख से दूर रखने के लिए, during the time of drought and famine, drought और फेमाइन के समय पर, भूखमरी और सूखा के समय पर उसकी अपने परिवार को भूखों मरने से बचाने के लिए रुक्मिणी ने क्या किया? तो रुक्मिणी ने कुछ ऐसा किया जिसे आप, आपने एक हंगर पोएम पढ़ी है, हंगर, हंगर पोएम पढ़ी होगी आपने। हंगर पोएम क्या कहती है? हंगर पोएम ये कहती है कि भूख ऐसी चीज़ है जो गरीब व्यक्ति को, मजबूर व्यक्ति को पता नहीं क्या क्या नहीं करवाने पर मजबूर कर देती है। एक बेचारा मछुआरा अपनी बेटी का देह बाजार करने के लिए मजबूर हो जाता है सिर्फ पेट के लिए। तो ऐसा ही रुक्मिणी को भी करना पड़ता है। रुक्मिणी भी अपने परिवार को भुखमरी से बचाने के लिए ऐसा करती है। She became a prostitute and earn money that way. वह भी प्रोस्टिट्यूट करने लग जाती है, वह प्रोस्टिट्यूट हो जाती है, बीकेम ए प्रोस्टिट्यूट, वह एक वेश्या हो जाती है और अर्न मनी, मनी को अर्न करती है that way, इस तरह से अपने परिवार का भरण पोषण करने के लिए वेश्यावृत्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 29, what were the Rukmini and Nathan doing in the city? What were the Rukmini, Rukmini क्या थी और नाथन क्या था, मतलब क्या कर रहे थे, डूइंग मीन्स कर रहे थे, इन the city शहर में। रुक्मिणी और नाथन शहर में क्या कर रहे थे? तो वे अपना जो उनका मुर्गन नाम का बेटा था मुर्गन, वो शहर में जाकर के बस गया था, तो उसकी तलाश के लिए वहाँ पर गए थे। सोचा था कि वहीं पर रहेंगे अपने बेटे के पास और कुछ करेंगे। तो वहाँ पर मुर्गन तो नहीं मिला, पुली नाम का एक व्यक्ति मिल गया था, मैंने अभी बताया था हैंडीकैप्ड, जिसको वो घर वापस फिर लेकर के आए थे पुली, ठीक है। तो they were looking for their son Murugan, Murugan नाम के अपने बेटे को वो लुकिंग कर रहे थे, सर्च कर रहे थे, देख रहे थे वो कहाँ रहता है। तो फिर पता चला कि वो इस गली में रहता है और वो अपने बीवी बच्चों को छोड़कर पता नहीं कहाँ चला गया है, तो उनको वो नहीं मिलता है। कौन? मुर्गन, उनका बेटा उनको नहीं मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, why is Rukmini's mother upset with the choice of Nathan as Rukmini's husband? Rukmini की माता नाथन को मतलब उसके हस्बैंड के रूप में चुनने के लिए अपसेट क्यों है? रुक्मिणी की माता अपसेट है विद the choice, पसंद से ऑफ नाथन की एज the Rukmini husband, कि रुक्मिणी के हस्बैंड के रूप में नाथन को ही क्यों चुना गया, इस बात के लिए वह बहुत अपसेट है। और क्यों अपसेट है वो? वह जानती है कि मतलब नाथन उनके टक्कर का नहीं है, नाथन गरीब किसान है, तो वो बहुत परेशान हो जाती है कि इसका ये भरण पोषण कैसे करेगी, क्या होगा, बहुत गरीब है कि उनसे निम्न स्तर का था वो, इनसे रुक्मिणी के जो फैमिली था, फैमिली थी उससे निम्न स्तर का था। She knows, वह जानती है दैट के Nathan is beneath them, Nathan उनका उनसे नीचे है, ठीक है। तो करेक्ट ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 31 है, the name of all Rukmini and Nathan seven children in order from oldest to youngest are. ठीक है, नेम ऑफ ऑल रुक्मिणी और नाथन के सेवन चिल्ड्रन, रुक्मिणी और नाथन के जो सात बच्चे थे उनका नाम बताइए, in order from oldest to youngest, बड़े से लेकर छोटे।
तो मैंने आपको बताया था उसके पांच बेटे थे स्टार्टिंग में, फिर एक बेटा और हुआ, सबसे पहली बेटी थी इरा। तो इसका करेक्ट ऑप्शन डी होगा, इरा, अर्जुन, थम्बी, मुर्गन, राजा, सेल्वन और कुटी। बाद में कुटी पैदा होता है तो वो कुटी फिर एक्सपायर हो जाता है, मर जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty two, who dies at the end of story. Story के अंत में कौन मर जाता है? तो रुक्मिणी का पति नाथन मर जाता है अंत में, तो करेक्ट ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty three, which is not a major change in India in the novel. Which is not a major change, क्या मेजर चेंज नहीं है हुआ इन इंडिया भारत में, इन द नोवेल, नोवेल की, ठीक है, तो करेक्ट ऑप्शन डी होगा, फेस्टिवल ऑफ लाइट्स और दिवाली, करेक्ट ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty four, when Rukmini became sick, जब रुक्मिणी बीमार हो जाती है, एज जैसे ही सी लीव्स छोड़ती है हर पेरेंट्स होम, अपने माता पिता के घर को, what is her new husband's reaction. तो उसका जो फिर उसकी उसका जो पति था इरा का, वो उसको रखता नहीं था, वो उसको मारता तोड़ता था, उसके बच्चे नहीं होते थे इरा के, तो इसलिए वो अपने उस पति का घर छोड़ करके वो अपने माता पिता के घर आ जाती है। और फिर उसके अदर, अ, किसी मैन के साथ रिलेशनशिप होते हैं और दूसरा हस्बैंड उसका होता है, मतलब दूसरी शादी उसकी होती है। तो correct option C, he soothes her, वह उसको सूथ करता है। सूथ का मतलब होता है एक तरह से एक आराम देना, राहत देना, ठीक है। तो उसका रिएक्शन क्या होता है, रिएक्शन ही सूथ्स हर, उसको सूथ करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है who else did Nathan have children with. Who else किसके और के साथ did Nathan have children, Nathan have children with, ठीक है। तो किस और कोई एक लेडीज थी जिसके साथ नाथन के संबंध थे, उसके वो कौन लेडी थी, उससे भी उसके संतान थी। तो कुंती नाम की महिला थी, उससे उसके संबंध थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty six, what is the true, what is true, क्या सही है अबाउट सैक्रेवानी, सैक्रेवानी के बारे में, इराज चाइल्ड, जो इरा का, इरा का बच्चा है, इरा की बच्ची है, ठीक है। तो सैकरेवानी बेटा, ठीक है। तो करेक्ट ऑप्शन ए होगा, ही इज Indian एल्बिनो, ठीक है। एल्बिनो एक होता है बहुत सफ़ेद रंग का व्यक्ति, मतलब बहुत गोरा चट्टा, जिसके केस गाल गुलाबी आंख, गुलाबी आंखें, केस एकदम, अ, गुलाबी जैसे होते हैं ना, ये सुनहरे से बाल होते हैं, उस तरह का व्यक्ति, ठीक है। तो सैकरेवानी इरा का चाइल्ड है, बच्चा है, ठीक है। इरा जो है, जो रुक्मिणी की बेटी है इरा, उसकी शादी हो जाती है तो उसके एक संतान पैदा होती है एल्बिनो, ठीक है। मतलब एल्बिनो जैसा, मतलब बिल्कुल सफ़ेद गोरा चट्टा, एकदम गुलाबी गाल वाला, आंखों वाला, तो उसका नाम क्या था? सैकरेवानी। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 37, which does not characterize Selvam. तो सेल्वम को कौन करेक्टराइज नहीं करता है? Stands out from his brother stubborn, correct option C होगा। तो गुड एट फार्मिंग, वह फार्मिंग करने में बहुत गुड था, ठीक है। क्या है बेटे, क्यों दो तीन क्वेश्चन रह गए, तीन दो मिनट रुक जाओ, खोलो।
ग्लू चाहिए था।
हैं पापा क्या कर रहे हैं?
ग्लू। पापा आप वो लाए थे।
सामान
बस ये।
अब लगाना मत, दो मिनट रुक जा,
रुकना मम्मी, रुक जाओ।
रहने दे, इतने इतनी रहने दे।